हेलो डियर, नमस्कार। बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से target with Alok online institute पर। मैं एन एस तोमर। आज हम लोग बात करेंगे एल टी ग्रेड मैथमेटिक्स के एग्ज़ाम पैटर्न पर, ठीक है ना। मैथमेटिक्स का किस टाइप का क्वेश्चन आता है और लेवल क्या होता है। खास बात तो लेवल की है डियर वहाँ पर। जैसे आप यूपी टीजीटी पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं तो आप जानते हैं कि वो चयन आयोग कराता है, जबकि ये लोक सेवा आयोग करा रहा है। और लोक सेवा आयोग का जो भी एग्ज़ाम होता है डियर, आपने देखा होगा मोस्टली उसका जो एग्ज़ाम का क्वेश्चंस का लेवल है वो डेफिनेटली कुछ कॉन्सेप्चुअल तो रहता रहता ही है। डेफिनेटली कुछ ऐसा रहता है कि जिससे आपको कुछ सोचना पड़े, ठीक है ना। खासकर मैथमेटिक्स की बात है तो अगर आपने कॉन्सेप्ट अच्छा तैयार किया हुआ है बढ़िया सा, तो डेफिनेटली वो क्वेश्चन कर ले जाएंगे। और टीजीटी पीजीटी में क्या होता है, कभी-कभी बहुत सारे डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, लेकिन एलटी ग्रेड में उन्हीं क्वेश्चंस को कॉन्सेप्ट कुछ ऐसा उठा देता है जिससे फिर आपको सोचना पड़ेगा, और अगर आपने ढंग से पढ़ा है तो डेफिनेटली आप अच्छा कर जाएंगे। तो ठीक है डियर, तो आज हम लोग जो है कुछ एक टॉपिक भी ऐसा ले लेते हैं कि जिससे एल टी ग्रेड का क्वेश्चन कैसे बनता है, ठीक है ना, क्या उसमें से जो है कुछ डिफरेंट होता है जिससे क्वेश्चन के ऊपर क्वेश्चन बन जाता है, उस पर हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है ना। तो आज हमने जो है एक टॉपिक उठा लिया डियर, कॉम्प्लेक्स एनालिसिस, ठीक है, जिसमें से कई क्वेश्चंस हैं, तो उन पर हम लोग डिस्कस करेंगे। लेकिन पहले एक बात थोड़ा सा मैं आप लोगों को ज़रूर बता दूं कि एल टी ग्रेड में जो सब्जेक्ट का जो है क्वेश्चंस होंगे वो 120 क्वेश्चंस होते हैं और 30 क्वेश्चंस जीएस का रहता है, यानी टोटल 150 क्वेश्चंस होते हैं और सभी क्वेश्चंस 1 मार्क्स के ही होंगे। लेकिन ध्यान रखिएगा इस बार निगेटिव मार्किंग भी होनी है और 1/3 कैंसिल हो जाएगा, कट जाएगा आपका अगर आपने गलती कर दिया। तो आपको ये भी ध्यान रखना है कि क्वेश्चन भी हमारा गलत ना हो और पूरे करना भी है, ठीक है ना। तो जीएस तो 30 क्वेश्चन का आएगा, उसको भी तैयार करना है, लेकिन मैथमेटिक्स को आपको 120 क्वेश्चन पूरा करना है। टीजीटी पीजीटी में 125 है और इसमें 120 है, कम नहीं है डियर, ठीक है ना। इसमें भी जो है आपको उतना एफर्ट लगाना होगा, बल्कि उससे ज़्यादा लगाना होगा, ठीक है ना। आपके पास गोल्डन चांस है, अच्छी वैकेंसी आने वाली है, ठीक है ना। सबसे बड़ी बात तो ये है डियर की जो है इसमें आप जो है जीआईसी में पहुंचेंगे, ठीक है ना, यानी राजकीय जो है विद्यालय में पहुंच जाएंगे, शासकीय पहुंच जाएंगे, जिसमें से उसका चार्म ही अलग है भाई। अगर आप किसी से कहेंगे भी कि जो है हम कहाँ पर जो है टीचर हैं, तो कुछ अलग ही बात महसूस होगी कि नहीं हम जीआईसी में जो है एल टी ग्रेड में हैं या फिर जी आई सी में आप प्रवक्ता हैं, दोनों चीज़ें, ठीक है ना। तो जल्दी ही जो है बैच हम लोग लॉन्च कर रहे हैं, ठीक। अगर आप चाहें तो वहाँ पर फटाफट आप जो है एडमिशन ले सकते हैं, ठीक। वहाँ पर आपको जो है डिस्क्रिप्शन में नंबर्स मिल जाएंगे, वहाँ से नंबर्स आप देख करके जो है उनको जो है फ़ोन करके आप पूरी जानकारी ले सकते हैं बैच के बारे में, ठीक है ना। एडमिशन का प्रोसेस आपको पूरा सब चीज़ें वहाँ पर आपको मिल जाएंगी, ठीक है डियर। ये सब देख सकते हैं आप जो है, ठीक। तो आइए डियर, अब थोड़ा स्टार्ट करते हैं हम लोग सब्जेक्ट में। जैसे ये क्वेश्चन है, देखिए ये क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, और इसमें आप देख रहे हैं कि क्वेश्चन ये लिखा हुआ है ए इक्वल टू, यहाँ पर A equal to cos four pi by three plus i sine four pi by three, then the value of this, ये लिखा हुआ है। अब डेफिनेटली ये पोलर फॉर्म का है एक, यानी जो है कॉम्प्लेक्स एनालिसिस मैंने रखा है आज, तो पोलर फॉर्म का है ये। और पोलर फॉर्म में डेफिनेटली अगर आप इसको जो है बदल लें, जैसे यहाँ पर इसकी वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है डियर, ठीक है ना, हमें जो है इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है ये पार्ट की, ठीक। तो हम क्या करेंगे, ए की वैल्यू यहाँ पर पुट कर देंगे, लेकिन सबसे पहले आप क्या करेंगे, ए की वैल्यू को ज़रा आप स्टैंडर्ड फॉर्म में बना लेंगे। तो फोर पाई बाई थ्री है, तो ए को आप ऐसे लिख सकते हैं pi plus pi by three, ठीक है डियर, ये हो गया, plus iota sine pi plus pi by three, ठीक है ना डियर, ये हो गया, ठीक है ना। अब आप जान रहे हैं कि ये थर्ड क्वाड्रेंट में चला गया तो ये भी निगेटिव होगा, ये भी निगेटिव होगा, तो definitely minus cos pi by three minus iota sine pi by three, ठीक है डियर, ये बन गया तुरंत। अब इसकी वैल्यू आपको अच्छी तरीके से पता है कि ये माइनस वन बाई टू होगा डियर, और ये हो जाएगा minus i root three by two, ये हो गया। ए की वैल्यू आपको मिल गई, तो वन प्लस ए भी निकाल लीजिए आप तुरंत। तो जब वन प्लस ए निकालेंगे तो डियर यहाँ पर वन, ये प्लस हो गया, और ये माइनस में जो वैल्यू लिखी है ये minus iota root three by two, ये बन गया तुरंत ही। इसके बाद ये जो वैल्यू आई सामने आपको दिख रही है कि वन बाई टू प्लस का बन जाएगा और minus iota root three by two. अब बात यहाँ पर क्या आ जाती है, देखिए इसी जगह खास बात आ गई कि आपको तुरंत समझ में आ जाना चाहिए कि ये ओमेगा की वैल्यू तो नहीं है, क्योंकि ओमेगा में पहले माइनस होता है फिर प्लस होता है, तो अगर हम माइनस से मल्टीप्लाई कर दें तब ज़रूरी हो जाएगा। कहने का मतलब है डियर, ये माइनस ओमेगा की वैल्यू बन गई, ठीक है ना, ये माइनस ओमेगा की वैल्यू बन गई क्लियरली। जब माइनस ओमेगा बन गया तो अब आप क्या करिए, यहाँ पर ये इस पार्ट को अलग कर दीजिए डियर, तो one upon two to power three n, ये बिल्कुल अलग हो गया। अब यहाँ पर आ गया जो है माइनस ओमेगा, ठीक है ना डियर, माइनस ओमेगा की पावर थ्री एन। अब इसमें भी दो पार्ट कर दीजिए, इसके दो पार्ट का मतलब ये कि माइनस वन की पावर माइनस वन की पावर थ्री एन को अलग करिए डियर, और two two power three n अलग करिए, और ओमेगा की पावर थ्री एन जब आप करेंगे तो श्योर है कि ये एन हो जाएगा। आपको पता है कि थ्री एन की वैल्यू वन होती है ये, ठीक है ना, ये वन हो गया। यहाँ पर जो है माइनस वन की पावर थ्री करेंगे आप इसमें, माइनस वन की power three to whole power n, ऐसा लिखा जा सकता है डियर। ये बन गया, बस आंसर बन गया तुरंत ही ये two two power three n. और आप देख सकते हैं कि इसका आंसर आपको सी दिख रहा है ये, ठीक है डियर। तो इस टाइप से आपको क्वेश्चन ऐसे मिलेंगे कि जिनमें से आपको जो है कॉन्सेप्ट को यूज करना ही पड़ेगा। अगर आपने केवल क्वेश्चन भर कर लिया है, कॉन्सेप्ट को बढ़िया से आपने रीड नहीं किया है, रिवीजन नहीं किया है, तो फिर आपको दिक्कत आ जाएगी, ठीक है ना। तो मेरी क्लासेस ऐसे ही होने वाली हैं जिनमें से आपको ज़बरदस्त कॉन्सेप्ट भी साथ में मिलने वाला है, ठीक है ना। कॉन्सेप्ट का नोट आप अलग से बना सकते हैं बहुत बढ़िया तरीके से, और उनमें से जितने भी क्वेश्चन डिफरेंट डिफरेंट बन सकते हैं, क्या यूज हो सकता है, वो सब कुछ आपको मिलने वाला है। तो ज़रा डियर अब आते हैं ज़रा हम दूसरे क्वेश्चन पर, इसी में वो भी देखिए आप क्या चांस है उसका। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके स्क्रीन पर, ये देखिए यहाँ पर। अब ये क्वेश्चन तो है, ये क्वेश्चन आप समझ रहे हैं डायरेक्ट जो है यहाँ पर ये लिखा है, और ये कंडीशन होती है कि अगर ये कंडीशन है नॉट इक्वल टू वन है, अगर ये नॉट इक्वल टू वन है ये डियर, ये Z one minus Z two, ठीक है ना, तो डेफिनेटली सर्कल होता है। तो यहाँ तो सर्कल पहले से ही लिखा है, जेड वन माइनस ये Z two not equal to one है, तो डेफिनेटली जेड सर्कल ही होता है, जेड इज ए सर्कल. आप निकाल सकते हैं रख करके, ठीक है ना, ये आप कर भी सकते हैं, ठीक है, पूरा कैलकुलेशन कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि जब एल टी ग्रेड में कोई क्वेश्चन आएगा तो यही चीज़ बदल जाती है, ठीक है ना। क्या बदलेगा यहाँ पर जो है इसने सर्कल को ना पूछ करके कह दिया सेंटर और रेडियस निकालिए, ठीक है ना डियर। यहाँ पर क्या कर दिया कि सेंटर और रेडियस निकालिए आप। अब हो गया ना कॉन्सेप्ट की बात। अब आपको अगर पूरा पता है बढ़िया से तुरंत कर देंगे, लेकिन अगर उसमें आता तो हो सकता है डायरेक्ट आपसे पूछता है कि लोकस क्या होगा, ठीक है ना डियर। तो फिर हम क्या करेंगे, जल्दी भी करना है हमें, ठीक है ना, टाइम भी वेस्ट नहीं होना चाहिए। तो फिर क्या करेंगे फटाफट डियर, इसमें सीधे जल्दी से एक्स प्लस आई वाई रखेंगे। तो मैं आपको बता दूं थोड़ा सा फास्ट करने का तरीका, यहाँ देखिए एक्स प्लस आई वाई रखेंगे तो एक्स के साथ माइनस थ्री आ जा रहा है, ठीक है ना डियर, माइनस थ्री बन गया, प्लस आयोटा वाई बन गया, ठीक, ये बन गया, ठीक है ना। और यहाँ पर भी वही कंडीशन होगा, टू की उधर की तरफ ले जाइए, ठीक, मॉडलस में।
ये हो गया। यहाँ पर जो है एक्स प्लस थ्री और प्लस आयोटा वाई ऐसे बन जाएगा। अब थोड़ा सा मॉडलस निकालना है डियर तो और फास्ट कर लीजिए। तो एक्स माइनस थ्री का स्क्वायर करेंगे, फिर वाई का स्क्वायर करेंगे, फोर होगा, और ये इसके साथ मल्टीप्लाई थ्री का स्क्वायर करेंगे प्लस वाई स्क्वायर करेंगे। जब कैलकुलेट करके इसको लाएंगे तो यहाँ देख लीजिए एक्स स्क्वायर यहाँ भी है, फोर एक्स स्क्वायर यहाँ है, थ्री एक्स स्क्वायर है। तो जब आप इसको कैलकुलेट करके लाएंगे तो एक सिंपल फॉर्म में कोई ना कोई इक्वेशन बन जाएगा, ठीक है ना। तो फिलहाल जो है जब कैलकुलेट करके लाएंगे तो ये बन जाएगा x square plus y square, three से डिवाइड करना पड़ेगा क्योंकि three x square three y square भी दिख रहा है आपको, ठीक है ना, और plus ten x plus nine equal to zero, ये हो गया डियर। जैसे ये बना तो अब आप कंपेयर कर दीजिए, कैसे कंपेयर करना है आपको, x square plus y square plus two g x plus two f y plus c equal to zero. तो सेंटर आ जाएगा इसका, सेंटर आ गया डियर माइनस फाइव, आधा हो जाएगा, वाई इसमें कोऑर्डिनेट है ही नहीं है, तो फिर एक्स का हाफ हो जाएगा सीधे माइनस फाइव और दूसरा जीरो हो जाएगा। रेडियस की जब बात आएगी तो रेडियस में आप जान ही रहे हैं g square plus f square minus c होता है, तो ये बन जाएगा डियर जी स्क्वायर यानी कि कितना, यहाँ पर फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव और ये तो जीरो हो जाएगा और ये माइनस नाइन तो फोर आ गया, ठीक है ना। तो ये आंसर बन जाएगा, ये बन गया डियर। देख लीजिए पूरा डिटेल मैंने लिख दिया है कि कैसे बनाया जाता है, किस तरीके से। जल्दी करने का तरीका यही है कि आप फटाफट मॉडलस लगाएं और जितना फास्ट हो यहीं कैलकुलेशन कर लें, ठीक है ना। टाइम वेस्ट नहीं होगा क्योंकि पूरा लिखेंगे तो टाइम वेस्ट हो जाएगा, फिर आपको दूसरा क्वेश्चन भी तो करना है। आप ये भी तो समझिए कि बहुत सारे करने हैं, एक सौ बीस क्वेश्चन आप लोगों को पूरे करने हैं डियर, ठीक है ना। अब ज़रा फिर एक थर्ड क्वेश्चन भी देखिए। ये सब जो है एल टी ग्रेड में इसी टाइप के क्वेश्चन आते हैं, आप ये समझ लीजिए। जो मैंने आप लोगों से शुरू में बताया है कि डियर एल टी ग्रेड के क्वेश्चन में आपको ये समझना होगा कि हंड्रेड परसेंट जो है कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन रहेगा, क्योंकि उस एग्ज़ाम को लोक सेवा आयोग कराता है, पब्लिक सर्विस कमीशन कराता है, और उसके क्वेश्चन का लेवल डेफिनेटली कुछ भिन्न होता ही है, ठीक है ना। अब ये देखिए, अब ये कॉन्सेप्ट लिखा है, इसमें क्वेश्चन जो है ज़्यादा टाइम बर्बाद करने की ज़रूरत नहीं इस क्वेश्चन में। आपको ऐसा नहीं है कि सब टफ ही क्वेश्चन मिलेंगे, सब बड़े ही मिलेंगे, कुछ ऐसे क्वेश्चन भी मिलेंगे अगर कॉन्सेप्ट याद है आपको तो दो सेकंड में कर जाएंगे, ठीक है ना। तो आपको x one, x two, x three ये सब चाहिए, लेकिन इन्फानाइट तक। तो जब हम डिमोइबर यूज करते हैं तो आपको पता है कि जितने भी एंगल्स हैं, जितना भी इनपुट है जो है यानी कि आर्गुमेंट है, वो सब ऐड हो जाता है पूरा का पूरा। तो ये सब डियर ऐड होता जाएगा, एन की वैल्यू वन रखेंगे, फिर टू रखेंगे, फिर थ्री रखेंगे, तो ये फिर इक्वल टू बन जाएगा डियर सीधा, बिल्कुल जो है आप एक साथ कर सकते हैं फटाफट। ये, ये इस तरीके से बनता चला जाएगा इन्फानाइट तक, प्लस आयोटा और साइन pi by two plus pi by two square, ये भी डियर इनफानाइट तक। अब आप देख सकते हैं कि इनफानाइट का सम है ये, ठीक है ना। तो आप चाहें तो पाई को कॉमन ले लीजिए, पाई बाई टू को, तो जब यहाँ पर वन आ जाएगा, ठीक है ना, वन आएगा और one upon one minus r pi by two, ठीक है ना। अगर पाई आपने कॉमन लिया तो वन बाई टू आ रहा है डियर यहाँ पर, ठीक है ना, ये वन बाई टू आएगा क्योंकि one by two one by two square ऐसे बनता चला जा रहा है। ये इसी तरीके से सेम कंडीशन यहाँ पर भी हो जाएगी। साइन पाई बाई टू आपने कॉमन लिया तो one minus one by two ये भी बन गया, ठीक है ना। अब ये वन बाई टू आ रहा है डियर तो पूरा ऊपर चला जाएगा तो कॉस पाई आ गया, ठीक है ना, कॉस पाई बनेगा और ये इधर आई साइन पाई। अब साइन पाई की वैल्यू तो जीरो होती है, कॉस पाई की वैल्यू माइनस वन होती है, तो माइनस वन आंसर आ गया, ठीक है ना। ये दूसरा मेथड है, ठीक है ना। एक बार आप एंथ रूट्स आप यूनिटी का यूज करके कर सकते हैं, माइनस वन आ रहा है, माइनस वन की पावर एन माइनस वन आएगा तो एग्जैक्टली वही आंसर हो जाएगा, ठीक, दूसरा नहीं होगा कोई भी। और एक मेथड ही आप लगा सकते हैं, ठीक है ना। सेम कंडीशन का देखिए क्वेश्चन और मैं आपको दे रहा हूँ, थोड़ा सा चेंज है उसमें से, बस बहुत कुछ भी नहीं चेंज है, थोड़ा सा ही चेंज है। आप देख सकते हैं इसमें कि यहाँ पर लिखा हुआ है cos pi by three to power n, ठीक है ना, सेम केस बिल्कुल एग्जैक्टली वही है डियर इसमें, और plus iota sine pi by three to power n, ये रहा, ये दिया हुआ है एक्स एन इक्वल टू, ठीक है ना, एक्स एन इक्वल टू ये दिया हुआ है, और इसमें भी वही केस कह रहा है, बस लिमिट इनफानाइट तक उसमें लिखा था, इसमें लिमिट इनफानाइट नहीं दिया है, लेकिन प्रोसेस तो वही है ना, एग्जैक्टली वही चीज़ करना है हमें, ठीक है ना, बिल्कुल सेम डियर। अगर आप चाहें तो एक सेकंड में आप लगा सकते हैं, क्योंकि जब अभी अभी तो आपने एक चीज़ पढ़ी ही ना, ठीक है ना। ये जो है एक्स एन में लिख दे रहा हूँ फिलहाल, लेकिन जाएगा इनफानाइट तक ही है। तो सेम कंडीशन ये देखिए, कॉस पाई बाई थ्री हमने कॉमन ले लिया, ठीक है ना। मैं पूरा सीरीज नहीं लिख रहा हूँ डियर यहाँ पर, क्योंकि अभी जैसे पहले लिखा था, या फिर मैं लिखे देता हूँ, ज़्यादा अच्छा समझ में आप लोगों को आ जाएगा। Cos pi by three plus pi by three square, ठीक है ना, इनफानाइट तक, और plus iota sine pi by three plus pi by three square और इनफानाइट तक, ठीक है डियर। तो ये बन गया कॉस पाई बाई थ्री। जब आप कॉमन लेंगे डियर तो फिर ये जीपी बनेगी one, one by three, one by three square, तो one upon one minus one by three हो जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि वन बाई थ्री इसका आर है, common ratio, iota sine, same condition dear, pi by three आपने कॉमन लिया तो one upon one minus one by three ये बन गया। अब आप देख रहे हैं कि ये टू बाई थ्री हो जाएगा, तो थ्री ऊपर चला गया तो पाई बाई टू आ गया, ठीक है ना डियर। यहाँ पर देख सकते हैं आप, ये पाई बाई थ्री है, ठीक है ना, और यहाँ पर थ्री ऊपर आएगा और यहाँ पर थ्री माइनस वन तो टू बच रहा है डियर, ठीक है ना, तो ये तो कैंसिल हो गया, और इधर आयोटा साइन, यहाँ पर आप देख सकते हैं same condition pi by three है और यहाँ पर जो है कितना थ्री बाई टू यहाँ पर भी हो रहा है, तो थ्री यहाँ भी कैंसिल हुआ। अब आप देख रहे हैं कि यहाँ पर जो है क्या रहा है, कॉस पाई बाई टू तो जीरो हो गया, कॉस पाई बाई टू ये जीरो हो गया और iota sine pi by two ये वन हो जाएगा, तो आंसर आ जाएगा आयोटा, ठीक है ना डियर, ये आंसर आ गया इसका, ठीक है ना। इस तरीके से आप क्वेश्चन को लगा सकते हैं, ठीक है ना। जैसे उसमें जो है पाई बाई टू था, ठीक है ना, उसमें डियर पाई बाई टू था तो आप आसान तरीके से उसको प्रोडक्ट में ले सकते थे, ठीक है ना। लेकिन इस वाले में अगर प्रोडक्ट में लेंगे और अगर आपने गलती से माइनस वन लिख दिया तो गलत हो जाएगा। यही एक कॉन्सेप्ट है, आप समझ लीजिए। अब जरा देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जरा क्या है अगला। यहाँ पर ये रहा डियर, ये देखिए, ये एक बहुत ही जानदार क्वेश्चन है, ठीक है ना, बहुत अच्छा है, थोड़ा सा बड़ा भी होगा इसमें। क्वेश्चन में कह रहा है कि cos x plus i y equal to cos alpha plus i sine alpha है, ठीक है ना। तो ये किसके इक्वल होगा, ये आपको इसमें से बताना है। देखिए डियर, इसमें जो है हाइपरबोलिक और कॉम्प्लेक्स मिला करके दोनों बना हुआ है, यानी कि इसमें जो है कॉम्प्लेक्स नंबर का भी यूज हो रहा है और साथ में हाइपरबोलिक फंक्शन का भी यूज हो रहा है, ठीक है ना। क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा होगा ये, लेकिन एक अच्छा क्वेश्चन है और इसमें से ज़रूरी है कि वो फार्मूले, वो कॉन्सेप्ट आपको तैयार हो, तो फिर तुरंत बनेगा क्वेश्चन। तो सबसे बड़ी बात तो ये कि हमारे पास ये लिखा है, तो पहले इसका यूज कर लें कि इससे क्या कैलकुलेशन निकल करके आता है हमारे पास ये, ठीक है ना डियर। ये वाला जो है कैलकुलेशन क्या बनेगा हमारे पास, देखिए, तो मैं डायरेक्ट फार्मूला पहले लगा देता हूँ कॉस ए प्लस बी का, तो क्या बनेगा, cos x, cos A cos B होता है, कॉस आयोटा वाई बन गया, plus sine A sine B होगा, लेकिन वहाँ पर प्लस है तो फिर माइनस आ जाएगा ये डियर, ठीक है ना। इस जगह कॉस के फार्मूले में माइनस बनेगा, minus sine x sine iota y. अब ज़रूरी ये है डियर कि इसको हमें कंपेयर करना पड़ेगा इस कॉम्प्लेक्स नंबर से, यानी ये रियल पार्ट है और ये इमेजिनरी पार्ट है, लेकिन यहाँ तो इमेजिनरी है ही नहीं है ना। यहाँ तो आप देख रहे हैं कि यहाँ तो इमेजिनरी है नहीं भाई, एंगल में दिया हुआ है और हमें उसे बाहर लाना है। तो जब एंगल में इमेजिनरी हो उसको बाहर लाना होगा तो डेफिनेटली आपको हाइपरबोलिक लगाना पड़ेगा, ये हमेशा ध्यान रखिए आप, ठीक है डियर। तो ये कॉस आयोटा वाई का मतलब हो जाता है इसका, ठीक है ना डियर, ये पूरा पार्ट जो बन करके आ जाएगा, ये हो गया cos x cos hyperbolic y, ये बन जाएगा। इसमें आयोटा नहीं आता है, रियल बनता है ये। साइन में साइन आयोटा वाई में आई साइन हाइपरबोलिक वाई बन जाता है, तो आयोटा पहले आ गया, साइन एक्स हो गया और साइन हाइपरबोलिक वाई बन गया डियर, ठीक है ना। और इधर तो सामने है ही है cos alpha plus iota sine alpha. Compare कर दीजिए डियर, जब कंपेयर करेंगे इसमें तो ये बन गया cos alpha is equal to cos x cos hyperbolic y, ठीक है ना, साइन अल्फा इमेजिनरी से इमेजिनरी, रियल से रियल, माइनस साइन एक्स और साइन हाइपरबोलिक वाई, ठीक है डियर। ये बन गया पूरा पार्ट। अब इसमें से आयोटा समाप्त है तो स्क्वायरिंग कर दीजिए दोनों को, cos square alpha plus sine square alpha, और ऐड कर दीजिए दोनों इक्वेशंस को, इन दोनों को आपको ऐड कर देना है, ठीक है ना। इन दोनों को जब ऐड करेंगे आप तो इधर तो वन हो गया sine square theta plus cos square theta, इधर डियर बन जाएगा ये जो है, ठीक है ना, स्क्वायर करके ऐड कर रहे हैं ना आप, तो वो बन गया, ये बन गया कॉस स्क्वायर एक्स और कॉस हाइपरबोलिक स्क्वायर बनेगा, ये ध्यान रखिएगा, और इधर साइन स्क्वायर एक्स और साइन हाइपरबोलिक स्क्वायर वाई, ये बन गया, ठीक है ना। अब एक काम करते हैं डियर, इस कॉस को हम बदल देते हैं, इस कॉस को बदल देते हैं, तो मैं यहाँ से लिख रहा हूँ पूरा, ठीक है ना, उस वाले पार्ट को, तो sine square x sine hyperbolic square y, और ये रहा डियर, इसको हम चेंज कर दे रहे हैं वन माइनस साइन स्क्वायर में, क्यों, ये भी साइन में है तो इसको भी कर देते हैं साइन में ही, ठीक है ना, साइन स्क्वायर एक्स और कॉस हाइपरबोलिक स्क्वायर वाई, ठीक है। अब जरा इसमें देखिए, यहाँ पर जो है ये साइन स्क्वायर है और यहाँ भी साइन स्क्वायर है, ये दोनों, ठीक है ना। तो कॉस हाइपरबोलिक इसके साथ मल्टीप्लाई में हो गया पहले, कॉस हाइपरबोलिक स्क्वायर वाई ये हो गया डियर इसके साथ, और इसके साथ जब आएगा तो हम ऐसा करते हैं यहाँ पर जो है माइनस साइन स्क्वायर कॉमन ले लेंगे, तो साइन स्क्वायर कॉमन लेने से माइनस कॉमन लेने से सीधा बन जाएगा कॉस हाइपरबोलिक स्क्वायर वाई और minus sine hyperbolic square y. Cos square theta minus sine square theta equal to one हो जाता है, वहाँ पर वन नहीं होता, यहाँ पर वन होगा हाइपरबोलिक में, तो ये वैल्यू वन हो जाती है और इक्वल टू वन तो चल ही रहा था डियर, ठीक है ना। तो हमारे पास यहाँ से कैलकुलेशन निकल करके आ गया कि वन इक्वल टू क्या बना, cos hyperbolic square y minus sine square x, ठीक है डियर, ये वैल्यू हमें मिल गई है, ठीक है ना, cos hyperbolic square y minus sine square. अब इसका यूज करेंगे, लेकिन पहले इसको एक्सपेंड कर लें इस वाले को कि ये बनता क्या है ये, ठीक है ना डियर। तो मुझे हटाना पड़ेगा इसको, हटा के मैं अब इस पर आ जाता हूँ। हाँ ये ज़रूर लिख देता हूँ क्या है आपके पास अभी, cos hyperbolic square y minus sine square x equal to one है आपके पास, इसका यूज आपको करना है। तो फिर है आपके पास अब क्या, cos hyperbolic two y plus cos two x, ठीक है ना डियर। तो अब इसका फार्मूले का यूज कर दीजिए, कॉस हाइपरबोलिक टू आई का, कॉस टू थीटा का, तो कॉस स्क्वायर थीटा होता है, लेकिन ध्यान रखिए यहाँ पर प्लस में रहेगा, तो cos hyperbolic square y plus sine hyperbolic square y, ये हो गया डियर, ठीक है ना। और इधर आगे वाला part cos square x minus sine square x, ठीक है। अब आपको पता है कि हमारे पास एक वैल्यू आ चुकी है डियर, ये वैल्यू इन दोनों का, ये और माइनस ये, कॉस हाइपरबोलिक और माइनस साइन, जो हमने ये लिख दिया है, इसमें लाइनिंग कर दी है, ये दोनों मिला के वन के इक्वल हो गया, तो वन लिख दिया हमने। इसको हम चेंज कर देते हैं, तो जब इसको चेंज करेंगे डियर कॉस में, तो cos hyperbolic square y minus one आएगा, तो ये वन और वन कैंसिल हो गया। अब कॉस स्क्वायर को भी चेंज कर दीजिए one minus sine square x में, फिर से फार्मूला बन गया। अब कौन सा फार्मूला बना डियर, सामने दिख रहा है आपको, ये देखिए, ये और ये मिला के फिर वन हो गया और वन ऑलरेडी लिखा है, तो ये दोनों मिला करके वन ऊपर के इक्वेशन से, और ये भी वन हो गया, टू आंसर आ गया। इतना थोड़ा सा आपको इसमें एफर्ट लगाना पड़ेगा हमें, ठीक है ना। इस टाइप के क्वेश्चन जब भी आएंगे डियर, तो इनमें आपको केवल फार्मूले बढ़िया से याद होना चाहिए, ठीक है ना। फार्मूले याद हो कि आखिरकार क्या करना है। ये दिया है तो हम पहले इसको कुछ वैल्यू निकाल करके, ठीक है, और ये सब आप जो है अच्छी प्रैक्टिस करेंगे तो अपने आप हैबिट में आ जाता है वो, ठीक है डियर। चलिए अब जरा आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या बनता है इसका। ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है एक कि जेड एक कॉम्प्लेक्स नंबर है, ठीक है ना, जिसमें से एक कंडीशन दी है, लेकिन इसने बोल दिया कि ये इलिप्स है। अब हमें इलिप्स की कंडीशन पता है, हमें इलिप्स की कंडीशन डियर पता है कि z minus z one plus z minus z two equal to k is ellipse. अगर ये इलिप्स है, ठीक है ना, तो definitely k greater than mod of z one minus z two, ये दोनों फोकस हैं। तो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमारे पास ए स्क्वायर और टू ए लिखा है, ए स्क्वायर माइनस टू ए लिखा है, ये जेड वन है और ये जेड टू है, और लेस देन थ्री लिखा है। अब मॉडुलस की प्रॉपर्टी लगा दीजिए डियर। इस मॉडुलस को हटाने के लिए आपको पता है कि mod x less than a अगर होता है तो माइनस ए से लेकर के कहाँ तक, ए तक होता है, ये यूज करना है हमें। तो माइनस थ्री से डियर शुरू हो गया और a square minus two a ये थ्री, ठीक। तो पहले इस पार्ट को ले लेते हैं। जब इस पार्ट को हमने लिया, माइनस को नहीं ले रहे हैं क्योंकि रियल दिया है वहाँ पर, ये देखिए आर प्लस दिया है, तो हम इसीलिए इसको पहले ले रहे हैं, minus two a minus three less than zero. तो यहाँ पर जब आप फैक्टर करेंगे देखिए तो माइनस थ्री प्लस ए मतलब a minus one a plus one और a minus three less than zero. इससे नंबर लाइन लगाने पर क्या मिला आपको, माइनस वन और ये रहा डियर थ्री, तो लेस देन जीरो है तो positive negative positive, minus one से थ्री वैल्यू आ गई, ए की वैल्यू आ गई डियर माइनस वन से थ्री, बट यहाँ लिखा है आर प्लस, ठीक है ना, A belongs to R plus है, इसलिए हम माइनस वन से नहीं ले सकते, जीरो से शुरू करेंगे और थ्री तक ले जाएंगे इसको, ये आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। अगर गलती से माइनस वन से थ्री आपने लिख दिया तो यहाँ भी गलत हो जाएगा, यानी ये छोटी बात लिखी है ये, लेकिन अगर आपसे मिस हो गई तो फिर गलत हो जाएगा ये क्वेश्चन, ये तो चला ही जाएगा, ठीक है ना, एक नंबर एक बटा तीन और ले जाएगा, ठीक है ना, तो ये ना होने पाए, ठीक है डियर। अब आ जाइए ज़रा नेक्स्ट क्वेश्चन पर देखिए, ये रहा। अब ऐसे क्वेश्चन जब कभी आते हैं, कह रहा है कि one omega omega square nth roots of, cube roots of unity है, अल्फा बीटा गामा डेल्टा सब रियल नंबर्स हैं, तो किसके इक्वल होगा। तो यहाँ पर जो है कुछ ना कुछ हमें ऐसी टेक्निक लगाना है लेट करने वाली भी, कि तुरंत आप लेट कर लीजिए कि अल्फा बीटा गामा डेल्टा सब वन, अगर वन रखने से कई ऑप्शन ना मिले तो ज़रूर कर लीजिए, और अगर डिफरेंट ना कई मिल जाए तो डिफरेंट कर दीजिएगा। तो जैसे ही आप यहाँ रख रहे हैं देखिए, तो one plus omega plus omega square, ये वैल्यू तो जीरो हो जाएगी, प्लस ओमेगा स्क्वायर बचा, यहाँ पर भी one plus omega square plus omega, ये वैल्यू भी जीरो हो जाएगी, सब वन वन रख दिया हमने ओमेगा। तो अब dear zero plus omega square और जीरो प्लस ओमेगा, तो कट करके क्या बचा, ओमेगा। हमारे पास एक ही ऑप्शन मिल रहा है, आंसर हो गया, ठीक है ना। ऐसे क्वेश्चन भी मिलेंगे आपको जिनको लेट करके आप जल्दी निकाल लेंगे, ठीक है ना, है ना। लेकिन तो ज़रूरी ये है कि एक अच्छा कॉम्बिनेशन होना चाहिए हमारे पास, लेट करने वाला भी कॉन्सेप्ट हम बहुत बढ़िया से जानते हो, उसको भी जानते रहिए, साथ में पूरा कॉन्सेप्ट भयंकर तरीके से रटा हो, ठीक है ना, ठीक है, मतलब उसको निकालना भी सीखे हों कि अगर लिखना पड़े हम तो लिख जाएं अच्छी तरीके से, तो डेफिनेटली हर एक क्वेश्चन बनता चला जाएगा, ठीक है डियर। और अब जरा आ जाइए नेक्स्ट में देखिए अगला क्वेश्चन। अब यहाँ पूछ लिया है कि क्या सर्कल कौन सा होगा, इसमें से पूछा है डियर कि सर्कल कौन सा होगा, कौन सा रिप्रेजेंट करता है सर्कल को और कौन सा नहीं करता है, नॉट लिखा है, कौन सा नहीं होगा। तो एक बात आपको बताएं, जेड जेड बार का मतलब ही होता है X square plus Y square, ठीक है ना डियर। तो डेफिनेटली ये तो सर्कल हो गया, ठीक है ना। ये हमेशा आप लोग ध्यान रखिएगा डियर, यहाँ पर जीरो लिख करके आए या कोई वैल्यू लिख करके आए, ठीक है ना, इमेजिनरी जब यहाँ लिखा होगा तो ये सर्कल नहीं होगा, लेकिन रियल जब भी लिखा होगा, ठीक है ना, real Z minus Z one, Z minus Z two equal to alpha, तो डेफिनेटली सर्कल होगा, ठीक। अर्ग जब ये लिखा होगा पाई बाई टू यहाँ पर, तो डेफिनेटली सर्कल होगा। और समझ रहे हैं ना, अगर यहाँ पर पाई और जीरो आ जाए तो जरूर ये लाइन होगा, ये भी ध्यान रखिए, ये not equal to zero and pi ये नहीं होगा तो फिर श्योर है कि ये भी सर्कल होगा, ये भी सर्कल होगा, ये भी सर्कल होगा। लेकिन ये एक परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, ये देखिए Z minus iota equal to जेड प्लस वन बता रहा है ये। इसका मतलब है कि जेड की आयोटा से डिस्टेंस और जेड की माइनस आयोटा से बराबर है, तो ये सिर्फ लाइन होगी, यही आंसर हो गया, ये सर्कल नहीं होगा। तो अब आपको पूरे कॉन्सेप्ट आपको पता है तो फिर टाइम बर्बाद नहीं होगा, जेड की value x plus i y रखने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी डियर, ठीक है ना। ये मान के चलिए, फिर आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, फटाफट आप कैलकुलेट कर लेंगे, ठीक है ना। चलिए अब ज़रा आते हैं नेक्स्ट में। ये देखिए, ये एक खास क्वेश्चन, क्वेश्चन में क्या लिखा है कि mod of Z one upon Z two ये किसके इक्वल है, वन के। इसका मतलब है कि mod Z one equal to mod Z two होगा फिर तो डेफिनेटली, पहली कंडीशन, ये पहली कंडीशन मिल गई हमें। दूसरा लिखा है साथ में डियर कि अर्ग Z one into Z two into है इक्वल टू जीरो, तो फिर इसका मतलब है कि अर्ग जेड वन प्रॉपर्टी लगाना था हमें यहाँ पर, और अर्ग Z two equal to zero, इसका मतलब श्योर है कि अर्ग Z one equal to minus अर्ग जेड टू होगा। अब आपने पढ़ा है एक बात कि अर्ग जेड कंजुगेट इस माइनस अर्ग जेड होता है, ठीक है ना, ये होता है। इसका मतलब श्योर है कि अगर ये जेड है तो ये जेड बार होगा, इसका मतलब जेड वन बार, ठीक है, Z one bar equal to क्या लिख सकते हैं हम, जेड टू, या फिर हम जेड टू, ठीक है ना, या फिर जो है हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पर दूसरा Z one equal to Z two है, या फिर Z two bar equal to Z one, ये दोनों में से कोई भी लिख सकते हैं, मतलब एक ही हुआ इधर का उधर, ठीक है ना। तो अब जरा आते हैं ऑप्शन में, Z one equal to Z two का तो कोई चांस ही नहीं है, जेड वन इसका भी चांस नहीं है। आपने पढ़ा है कि mod Z square equal to Z Z bar होता है, इसका मतलब है कि अगर हम मॉड जेड टू स्क्वायर को निकालें तो Z two Z two bar होना चाहिए, Z two Z two conjugate होना चाहिए, लेकिन यह तो बात यही है ना कि Z one equal to Z two conjugate है, तो इसकी जगह पर हम रख देते हैं Z two conjugate Z two, इसका मतलब ये आंसर हो गया, बी आंसर आ गया तुरंत ही। यानी जो हमें पूरे कॉन्सेप्ट पता थे तो क्वेश्चन लगाने में फिर देर नहीं लगने वाली डियर, फिर तुरंत हो जाएगा, फट से हो जाएगा वो, ठीक है ना। और अब आ जाइए ज़रा नेक्स्ट में, अगला क्वेश्चन देखिए, ये खास क्वेश्चन दिया हुआ है, कुछ अलग ही चीज़। क्या पढ़ा है आप लोगों ने? ये चीज़ आपने कभी न कभी ज़रूर पढ़ी होगी कि अगर y इक्वल टू मिनिमम, यहाँ पर p लिखा है, ठीक है, px मान लेते हैं चलिए हम, ठीक है ना, qx लिखा है, तो हम लोग करते क्या हैं कि y इक्वल टू पी एक्स लिख देते हैं और y इक्वल टू क्यू एक्स लिख देते हैं डियर, ये ज़रूरी है। अब ये सब कॉन्सेप्ट ही हैं जो आपको याद रखने पड़ेंगे जो है, तो फटाफट कर दीजिए तुरंत ही। मॉड जेड इक्वल टू कितना, मॉड जेड माइनस वन। अब मॉड जेड है तो श्योर है स्क्वायर करिए, जब स्क्वायर करेंगे तो फिर z minus z z bar का कॉन्सेप्ट आपको लगाना होगा डियर।
जेड जेड बार का कॉन्सेप्ट, ये तो जेड जेड बार हो जाएगा। यहाँ पर भी आप जेड माइनस वन करेंगे और जेड बार माइनस वन करेंगे क्योंकि वन तो रियल है, तो ये कैलकुलेट करके लाएंगे तो जेड जेड बार आ जाएगा, minus Z plus Z bar ये भी बनेगा, ठीक है ना, माइनस का ही बनेगा ये भी, ये भी माइनस है, तो मल्टीप्लाई करेंगे, देखिए जेड से माइनस और इधर जो है ये, और इधर माइनस वन प्लस वन हो गया। अब ये देखिए ये दोनों कैंसिल हो गए, तो क्या बन गया डियर यहाँ पर जेड प्लस जेड बार की वैल्यू आ गई वन, एक तो आ गया। अब दूसरे वाले को सेम कंडीशन में ले लेना है आपको, सेम कंडीशन में डियर, ये mod Z equal to mod Z plus one है, स्क्वायरिंग मॉड जेड स्क्वायर किया आपने तो फिर mod Z plus one square हुआ, इसको हम लोग लिखेंगे जेड प्लस वन और जेड बार प्लस वन, ठीक है ना, और ये हो गया जेड जेड बार और ये जेड जेड बार हो जाएगा plus Z plus Z bar plus one, ठीक है ना, ये कैंसिल आउट हुआ। अब देखिए ज़रा Z Z bar equal to minus one आ गया, ये माइनस वन आ रहा है, ये प्लस वन आ रहा है, तो श्योर है कि मॉडलस लगा के कर दीजिए। अब मॉडलस का मतलब है कि एक बार प्लस भी और एक बार माइनस भी, ठीक है डियर, तो ये बन गया तुरंत जो है, ये आंसर नहीं होगा, ये अकेला हो जाता, जल्दबाजी में आप लगा सकते थे, लेकिन दोनों का मतलब है एक निगेटिव और एक पॉजिटिव आ रहा है, इसलिए प्लस माइनस वन लगा देना जरूरी है, ठीक है ना डियर, क्लियर हो गया ये तो, ठीक है डियर। तो अब इसके बाद जो है मैं एक बार आप लोगों को फिर से और इस चीज़ बता देता हूँ, ठीक है ना। हम लोग जल्दी ही एल टी ग्रेड का बैच लॉन्च करने वाले हैं, बहुत ही बेहतरीन तरीके से। अभी तक बहुत सारे स्टूडेंट का एडमिशन भी हो चुका है, समझ लीजिए, ठीक है ना। और बेहतरीन तरीके से मतलब एक प्लान बना लीजिए कि हमें जीआईसी जाना है, ठीक है, ठीक है ना, जीआईसी का लेक्चरर बनना है या फिर जो है नाइन्थ टेंथ में एलटी ग्रेड में पहुंचना है, वो भी एक अच्छा पोर्शन है, ठीक है ना। मतलब कुछ अलग ही चार्म होता है उसका, ठीक है ना, अलग ही पेमेंट भी होता है, वेतन भी अलग है, सब चीज़ें, ठीक है डियर। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.